नमस्कार दोस्तों, आज़ादी के बाद से हमारे देश के अंदर जो लिटरेसी का लेवल है वो डेफिनेटली इंक्रीज हुआ है, उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अगर हम बात करें फाइनेंशियल लिटरेसी की, मतलब कि अगर आपके पास पैसा पड़ा है, आप उस पैसे को किस तरह से अच्छे से इन्वेस्ट कर सकते हो, इसके बारे में बहुत ज़्यादा लोगों को पता नहीं होता। और इसीलिए ज़्यादातर अगर आप देखोगे तो लोग mutual fund का तरीका अपनाते हैं। जैसे कि अगर आप शेयर मार्केट के बारे में नहीं जानते हो लेकिन आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो mutual fund एक बहुत ही अच्छा तरीका होता है ताकि आपको एक अच्छा रिटर्न मिल सके। इनफैक्ट जो लोग शेयर मार्केट में भी निवेश करते हैं वो भी अपना कुछ हिस्सा mutual fund के अंदर भी निवेश करते हैं। लेकिन mutual fund में जब पैसा लगाया जाता है दोस्तों, उसके अंदर भी आपको पता होना चाहिए कि आपका कितना risk है। कुछ mutual funds ऐसे होते हैं जहां पर risk ज्यादा होता है, कुछ mutual funds के स्कीम्स ऐसे होते हैं जहां पर risk कम होता है। इसी को देखते हुए यहां पर sebi ने इंट्रोड्यूस किया है risk o meter, एक नया risk o meter इंट्रोड्यूस किया गया है। आप यहां पर न्यूज देख सकते हो, now assess risk with revamped risk o meter. तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि ये mutual fund क्या है, ये risk o meter लाने की आवश्यकता क्यों पड़ी, इससे क्या बेनिफिट होने वाला है। तो काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका studyiq आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले बेसिक समझ लेते हैं दोस्तों, mutual fund का अर्थ क्या होता है। बहुत ही सिंपल, इसको बहुत कॉम्प्लिकेटेड मत बना लेना। एक तरह का फंड होता है, एक तरह का इन्वेस्टमेंट व्हीकल होता है जहां पर बहुत सारे लोग अपना पैसा निवेश करते हैं। बहुत सारे लोग अपना पैसा एक फंड के अंदर डाल रहे हैं और इस फंड को एक्सपर्ट्स के द्वारा यहां पर अलग-अलग चीजों में निवेश किया जाता है। स्पेशली जो स्टॉक मार्केट हो गया, इक्विटी का जो हम निवेश कहते हैं तो वहां पर निवेश किया जाता है, या फिर बॉन्ड्स मार्केट हो गया वहां पर निवेश किया जाता है, ताकि आपका risk कम रहे लेकिन रिटर्न आपको अच्छा मिल सके। जैसे कि नॉर्मली अगर आप अपना पैसा सेविंग्स अकाउंट में डालोगे, फिक्स्ड डिपॉजिट में डालोगे, तो एक नॉमिनल इंटरेस्ट मिलता है जो कि आपका इन्फ्लेशन से लगभग आप कह सकते हो कि आसपास रहता है, तो कोई बहुत ज्यादा रिटर्न नहीं मिलता उस केस में। लेकिन mutual fund में आपको एक बेहतर रिटर्न मिल सकता है, 12%, 15%, 20%, डिपेंड करता है कि यहां पर। लेकिन नेगेटिव रिटर्न भी आते हैं, ये भी आप ध्यान रखिएगा। अगर स्टॉक मार्केट नीचे जाता है तो वहां पर नेगेटिव रिटर्न भी देखने को मिलते हैं। इसके अलावा mutual fund बेसिकली हम कहें तो तीन प्रकार के आप कह सकते हो। एक होता है डेट फंड। देखो डेट क्या होता है कि जब आपका पैसा बॉन्ड्स के अंदर निवेश किया जाता है, जैसे बॉन्ड्स क्या है, सरकार ने बॉन्ड जारी किया, किसी कंपनी ने बॉन्ड जारी किया, उस बॉन्ड पर क्या होता है कि कोई भी वो बॉन्ड खरीदेगा तो उसको फिक्स्ड रेट ऑफ रिटर्न मिलता है, 8% 10% डिपेंड करता है, फिक्स्ड रेट ऑफ रिटर्न मिलता है। तो mutual fund क्या करती है, उन बॉन्ड्स के अंदर निवेश करती है, तो उसको हम डेट फंड कहते हैं। इक्विटी फंड वो होता है दोस्तों जहां पर स्टॉक मार्केट के अंदर शेयर्स में निवेश किया जाता है, तो वहां पर रिटर्न ज्यादा आता है और risk भी ज्यादा होता है। जहां पर रिटर्न ज्यादा होगा ध्यान रखिएगा risk भी ज्यादा होगा। लेकिन डेट वाले के केस में क्या होता है, रिटर्न थोड़ा सा कम रहता है, risk भी कम रहता है। ठीक है, पैसा आपका चांसेस मतलब नील के बराबर होते हैं। डेट फंड में तो क्या आपको एक फिक्स रेट ऑफ टाइप का रिटर्न मिलता रहेगा, पाँच पाँच परसेंट सात परसेंट इसके आसपास मिलते रहेंगे। लेकिन इक्विटी फंड में आपको पंद्रह परसेंट बीस परसेंट तक के भी रिटर्न मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर risk भी होता है, आपका पैसा डूब भी सकता है काफी हद तक। तो यहाँ पर हाइब्रिड फंड वो होता है दोस्तों कि कुछ पैसा आपका डेट फंड में लगा दिया जाता है, कुछ पैसा इक्विटी फंड में लगा दिया जाता है, इसी को हाइब्रिड फंड कहते हैं। आई होप कि mutual fund आपको समझ में आ गया होगा। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ पर एक्सपर्ट्स के द्वारा पैसा निवेश किया जाता है, रिटर्न भी ठीक ठाक मिल जाता है। डाइवर्सिफिकेशन, यूजुअली हम कहते हैं कि आपको अपने जो सारे एग्स हैं एक बास्केट में नहीं डालने चाहिए, तो यहाँ पर mutual fund क्या करता है, डाइवर्सिफाई करने की कोशिश करता है ताकि risk कम रहे। इसके अंदर आपको टैक्स भी, टैक्स के बेनिफिट भी मिलते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो इन्वेस्टर क्या करता है, अपना पैसा डालता है, फंड मैनेजर उसको निवेश करता है सिक्योरिटीज में, स्टॉक मार्केट में या कहीं पर भी, रिटर्न आता है और वो रिटर्न आपको मिल जाता है। इस तरह से पूरा mutual fund वर्क करता है। देश के अंदर आपने देखा होगा यूटी, यूटीआई mutual fund ने, इनफैक्ट यूटीआई एएमसी का तो आईपीओ आया था, अगर आप निवेश करते हो आपको पता होगा। इसके अलावा एचडीएफसी हो गया, हर एक बैंक यहां पर ज्यादातर आप देखोगे तो mutual fund की सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। तो अब देखिए दोस्तों यहां पर हुआ क्या है। तो सपोज आप निवेश करना चाहते हो mutual fund के अंदर, इसके लिए यहां पर क्या किया है sebi ने, जो securities exchange board of India हमारे देश में, उन्होंने यह कहा है कि जो निवेश कर रहे हैं उनके पास प्रॉपर इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि जिस mutual fund के स्कीम्स में वो निवेश कर रहे हैं क्या वो उसमें ज्यादा risk है कि कम risk है। इसके हिसाब से उनको एटलीस्ट पता होना चाहिए, ताकि फ्यूचर में उनका अगर पैसा डूबता भी है तो भी उनको पता होना चाहिए था कि वो जिस चीज के अंदर निवेश किए हैं वो आपका risk भी हो सकता है। क्योंकि आपको पता होगा, मैंने आपको यहां पर स्टार्टिंग में बताया था कि तीन मेन प्रकार के आपके mutual fund होते हैं, लेकिन जैसे कि इक्विटी फंड में भी देखोगे दोस्तों तो बहुत प्रकार के होते हैं। जैसे कि एक ऐसा mutual fund है जहां पर आपका जो पैसा है वो सिर्फ इन आईटी स्टॉक में लग रहा है, जैसे इंफोसिस हो गया, विप्रो हो गया, जो आईटी स्टॉक्स है वहां पर लग रहा है। कुछ mutual fund ऐसे होते हैं जहां पर जो छोटी-छोटी कंपनीज होती हैं उसके अंदर लगाया जाता है। तो छोटी कंपनीज में अगर आप निवेश करोगे, जिसको स्मॉल कैप फंड भी कहा जाता है, उसमें अगर आप निवेश करवाते हैं अपना mutual fund के थ्रू, तो वहां पर आपका risk बहुत ज्यादा होता है, लेकिन आपका जो रिटर्न है वो भी बहुत ज्यादा होता है। जो लार्ज, लार्ज कैप के म्यूचुअल, mutual fund होते हैं, लार्ज कैप का मतलब हुआ जो बड़ी कंपनीज हो गई, जैसे कि रिलायंस है, टाटा है, तो वहां पर अगर आपका पैसा निवेश होता है तो risk थोड़ा कम होता है, लेकिन रिटर्न भी कोई बहुत ज्यादा नहीं आ सकता स्मॉल कैप और मिड कैप के मुकाबले। तो उस तरह के बहुत सारे स्कीम्स होते हैं। बेसिकली कहने का मतलब है हर एक कंपनी, जो मैंने आपको यहां पर कंपनी बताया, हर एक कंपनी अलग-अलग प्रकार से निवेश कराती है। हर एक कंपनी यहां पर जरूरी नहीं है कि रिलायंस उसी प्रकार से निवेश करेगा, एक्सिस बैंक उसी प्रकार से निवेश करेगा, हर एक कंपनी अलग-अलग निवेश करती है। तो हर एक कंपनी को यहां पर एक तरह का risk लेवल असाइन करना पड़ेगा कि ये वाले स्कीम में अगर आप अपना निवेश कर रहे हैं तो उसके अंदर कितना risk है, वेरी लो risk है, मॉडरेट risk है, हाई risk है या फिर वेरी हाई risk है, किस प्रकार का risk है, ये, ये, ये आपसे क्या करना होगा, mutual fund की कंपनी को बताना होगा कि आपका जो पैसा निवेश हो रहा है वो वेरी हाई risk वाले स्कीम के अंदर हो रहा है, तो वो आपको सावधानी रखना है। तो ये चीज है दोस्तों, आई होप समझ गए होंगे आप। और इसके बारे में फिफ्थ अक्टूबर 2020 को ही अनाउंस कर दिया गया था और ये फर्स्ट जनवरी से लागू हो चुका है। जी हाँ, फर्स्ट जनवरी 2021 से ये पर्टिकुलर चीज लागू हो चुका है। So how will this risk o meter, जब हम बात कर रहे हैं risk o meter की, ये वर्क कैसे करेगा, तो ध्यान रखिएगा यहां पर जैसे ही कोई स्कीम लॉन्च की जाती है किसी कंपनी के द्वारा कि हम एक नया mutual fund स्कीम लेकर आ रहे हैं, इस स्कीम के तहत हम ये ये टाइप की कंपनी में निवेश करेंगे, तो जिस कंपनी में वो निवेश किया जा रहा है उसके हिसाब से उसको असाइन करना होगा कि ये वाला टाइप का जो mutual fund स्कीम है ये risk कैसा है, इसका वेरी लो है कि लो है कि मॉडरेट है, किस प्रकार का है वो यहां पर बताना होगा। और यहां पर जो कंपनीज हैं उनको अपने वेबसाइट पर इसके बारे में डालना होगा। इसके अलावा यहां पर जो एसोसिएशन ऑफ mutual funds की वेबसाइट है उसके अंदर भी डालना होगा दस, दस दिन के अंदर, ठीक है। तो ये सारी चीजें करनी होंगी। इसके अलावा अगर कोई भी चेंज आता है और इसको हर महीने मॉनिटर करना होगा। सपोज जनवरी के महीने में कोई mutual fund का स्कीम था, उसका risk आपका वेरी लो था, ठीक है, लेकिन एक महीने के बाद उसका risk मॉडरेट हो गया, तो यहां पर अपने कस्टमर्स को बताना पड़ेगा उस mutual fund कंपनी को कि आपका जो risk है वो आपका कम था पहले, अब इस वाले स्कीम में जो risk है वो ज्यादा बढ़ गया है, ठीक है। और ये ऐसा sebi ने यहां पर बताया है अपने गाइडलाइंस के अंदर। आप यहां पर देख भी सकते हो कि अलग-अलग टाइप के हैं, जैसे कि लो हो गया, बहुत कम risk है, low to moderate, moderate, moderately high, फिर हाई, वेरी हाई। तो इतने प्रकार के आपको देखने को मिलेंगे। बेसिकली छह प्रकार के risk आप देख रहे हो, इस तरह के risk असाइन किए जाएंगे अलग-अलग mutual funds के स्कीम को। यहां पर अगर एक से कम है तो वो लो होगा, अगर उसकी वैल्यू जो, जो risk की वैल्यू अगर एक से कम है तो लो होगा, एक से दो के बीच में है तो लो टू मॉडरेट होगा, इस तरह से होगा। I am sure कि आप समझ गए होंगे बेसिकली यहां पर कहना क्या चाह रहा है। लेकिन यहां पर एक क्वेश्चन और आता है, जितने लोग mutual fund में निवेश करते हैं आपको पता होगा कि पहले भी एक तरह का risk जो है डिफाइन किया जाता था। पहले भी आप देखते होंगे कि ये वाला mutual fund हाई risk का है, ये वाला mutual fund कम risk का है, लेकिन पहले की चीजें बहुत डिफरेंट हुआ करती थी। उसमें क्या हुआ करता था बेसिकली कि अगर कोई कंपनी है, mutual fund कंपनी है, एक स्कीम लेकर आई है जहां पर लार्ज कंपनीज में निवेश किया जा रहा है, जिसको हम लार्ज कैप फंड कहते हैं, ठीक है ना, जिसमें लार्ज कंपनीज में निवेश किया जा रहा है उसको लार्ज कैप फंड कहते हैं। तो वहां पर क्या है कि सारी कंपनीज क्या करती थी, कह देती थी कि लो risk वाला है, क्योंकि बड़े कंपनीज में निवेश कर रहे हैं पैसा कम डूबेगा, तो लो risk वाला है। तो सारे कंपनीज क्या करती थी उसको एक ही, चाहे वो किसी कंपनी में निवेश कर रहे हैं, अगर वो लार्ज कैप फंड है सभी को कह देती थी लो, लो risk है, लो risk है, मतलब कोई स्पेसिफिक नहीं बताता था। इसकी वजह से क्या होता था कि जो निवेशक है उसको अच्छे से चीजें पता नहीं चल पाती, ट्रांसपेरेंट नहीं रहता था। लेकिन अब चीजें चेंज होने वाली हैं। यहां पर अब फर्स्ट जनवरी से क्या है कि हर एक स्कीम के लिए, मतलब कि रिलायंस अगर कोई स्कीम लेकर आ रही है, अगर Axis bank mutual fund company कोई स्कीम लेकर आ रही है, भले ही वो दोनों यहां पर लार्ज कैप में ही निवेश कर रहे हो, लेकिन अलग-अलग उनका एक्सिस बैंक जरूरी थोड़ी है कि सेम कंपनी में निवेश करेगी जो कि रिलायंस mutual fund यहां पर अलग निवेश करेगी, राइट। जरूरी नहीं है कि सेम होगा। इसके लिए यहां पर हर एक स्कीम के लिए अलग risk दिया जाएगा। ये छह में से जो risk है वो यहां पर डिफाइन करना पड़ेगा। आई होप कि समझ गए होंगे। लेकिन यहां पर एक और क्वेश्चन आता है कि पैरामीटर क्या होगा, किस बेसिस पर किस स्कीम के लिए कितना risk है वो कैसे डिफाइन होगा। तो इस छोटी सी चीज याद रखना, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि एक डेट mutual fund होता है, तो डेट वाले जो mutual fund है दोस्तों, वहां पर क्रेडिट risk कैसा है जिस कंपनी में निवेश हो रहा है, इंटरेस्ट रेट, रेट का risk कैसा है, लिक्विडिटी का risk कैसा है, इन सभी चीज के पैरामीटर बेसिस पर यहां पर डिफाइन किया जाएगा कि डेट mutual fund वाले में कितना risk है, वो risk को मीटर के हिसाब से डिफाइन कर दिया जाएगा। अगर इक्विटी वाला mutual fund है जहां पर शेयर मार्केट में निवेश किया जा रहा है, वहां पर मार्केट कैपिटलाइजेशन के बेसिस पर वोलैटिलिटी कितनी है, उस शेयर प्राइस कितना बढ़ रहा है, कम हो रहा है, इंपैक्ट कॉस्ट कितना है, इन सब के बेसिस पर यहां पर डिफाइन किया जाएगा कि risk कितना है उस पर्टिकुलर mutual fund का। बस इतना ये पैरामीटर्स पे याद रखना और कुछ ज्यादा इसमें जानने की आवश्यकता नहीं है। और इन सभी चीजों को देखते हुए कई सारे जो एक्सपर्ट्स हैं उनका यह कहना है कि पहले वाला जो riskometer होता था वो बहुत ज्यादा मिसलीडिंग था, आपको पता नहीं चल पाता, लेकिन ये वाले में यहां पर एग्जैक्टली अब हमें पता चल पाएगा, जो कि एक अच्छी बात है। और कंक्लूजन में कह सकते हैं दोस्तों, ये जो ये, ये जो riskometer नया लाया गया है sebi के द्वारा, मैंडेटरी कर दिया गया है, वो एक तरह से another layer of information provide करता है निवेशकों को। जो इन्वेस्टमेंट डिसीजन है हमारा, हम उसको और अच्छे से ले सकते हैं इस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन के बेसिस पर। और इसीलिए मैंने इस वीडियो की शुरुआत किया था फाइनेंशियल लिटरेसी से, और ये फाइनेंशियल लिटरेसी को और बढ़ाने का काम करेगा, आप कह सकते हो। तो जाने से पहले मैं आपके लिए एक क्वेश्चन लेकर आया हूं, क्योंकि हम यहां पर मार्केट की बात कर रहे हैं, तो क्यों ना कैपिटल गेन के बारे में ये क्वेश्चन है, ठीक है। ये तीन, तीन स्टेटमेंट है, उसको पढ़िए और बताइए कौन से पर्टिकुलर चीज में यहां पर कैपिटल गेन देखने को मिलेगा, ठीक है। अगर ये तीन में से कौन-कौन सी ऐसी चीजें होंगी जिसकी वजह से कैपिटल गेन होगा, इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study I Q app पर जा सकते हैं। होप की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.